हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे इस चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं life and non life insurance companies in India के बारे में, और ये उन लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट है जो B.Com पढ़ रहे हैं और फाइनेंशियल मैनेजमेंट एंड इंस्टीट्यूशन का टॉपिक पढ़ रहे हैं, या फिर उसका एक पूरा का पूरा आपका सब्जेक्ट बना के आपको दिया गया है। साथ ही साथ अगर आप UGC-NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लीज़ ये वीडियो को मत छोड़ के जाइएगा, इसमें से ज़रूर आपका एक क्वेश्चन बन सकता है। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज का topic. This is life and non life insurance companies in India. First of all हम क्या-क्या कवर करेंगे इसमें, हम सिर्फ कंपनीज के बारे में कवर नहीं करने वाले हैं। Topics which we are going to cover in this video is meaning of insurance, insurance क्या होता है, उसका मीनिंग क्या है, मीनिंग ऑफ Life insurance. देखिए insurance में भी आपका दो तरीके के insurance आ जाते हैं, एक है Life insurance और एक होता है Non Life insurance. है, हम इसमें दोनों के बारे में पढ़ने वाले हैं, life insurance and non life insurance. साथ ही साथ जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें से आपके क्वेश्चन बनते हैं, वो होता है टाइप ऑफ these insurance, यानी कि टाइप ऑफ Life insurance और type of Non Life insurance. हम दोनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले टाइप ऑफ insurance है। तो insurance क्या होती है? देखिए अगर आप ज़्यादा टेक्निकल वर्ड्स में ना जाएं और नॉर्मल लाइफ में भी देखें तो आप कैसे देखते हो कि आप insurance करवाते हो ताकि जो आपको फ्यूचर में लॉस होने वाला है वो आपको ना बियर करना पड़े, बल्कि आपकी जगह कोई कंपनी बियर कर ले जिसने आपको वो insurance बेचा है। कंपनी कहती है कि आप हमें मंथली, हमें ईयरली कुछ पेमेंट दीजिए और फ्यूचर में अगर आपके साथ कुछ ऐसा हुआ, अगर हुआ तो we will pay you for that, हम आपको उसका अमाउंट पे करेंगे। तो ये क्या है? ये है कि आप अपना रिस्क कम कर रहे हो, बिल्कुल ख़त्म तो नहीं कर रहे पर कम कर रहे हो, उसको मिनिमाइज़ कर रहे हो। So insurance is a financial product to reduce और minimize risk of loss to life, health and property. किस किस का लॉस? ये हो सकता है आपकी लाइफ का लॉस हो या हेल्थ का लॉस हो या प्रॉपर्टी का लॉस हो। इन चीज़ों का लॉस जब आप कम कर रहे होते हो और उसके लिए एक फाइनेंशियल प्रोडक्ट खरीदते हो जिसका नाम है insurance. सो आपको insurance, अ, लिया जाता है, दिया जाता है और आपको ये सारी चीज़ों का रिस्क मिनिमाइज कर दिया जाता है। It is collective sharing of risk by large pool of insured people who pay premium as their share for meeting future risk through insured value. अब क्यों करेगी कोई भी कंपनी आपके लिए अपनी जेब से खर्चा? ऑब्वियसली आप उनको कोई ना कोई पेमेंट दे रहे हो तभी कुछ जाके वो आपके लिए पे करेगी। सो वो पेमेंट जो आप देते हो उसको आप कहते हो प्रीमियम।
तो चलिए सबसे पहले थोड़ा इस insurance की हिस्ट्री के बारे में जान लेते हैं। insurance की हिस्ट्री की अगर बात करें तो insurance बहुत पहले स्टार्ट हो गया था, बल्कि आप अगर वेदों में देखें तो भी वहाँ पे कुछ लोगों ने कहा है कि insurance उस टाइम से अवेलेबल था, यानी बहुत ज़्यादा टाइम पहले से insurance चीज़ अवेलेबल थी। लेकिन इसको बिल्कुल एग्जिस्टेंस में जब आया गया वो था 1818, यानी यहाँ पे देखिए आप 1818 में in India life insurance business started with the launching of the Oriental Life Insurance Company in Kolkata. तो अगर आपसे ये पूछा जाए सबसे पुरानी कौन सी है insurance company, that is your Oriental Life Insurance Company which started in 1818 in Calcutta. तो ये आपका था सबसे पहला हिस्ट्री जो कि अवेलेबल है। उसके बाद 1914 में returns of insurance company in India started publishing by the government. Government ने क्या किया, इन insurance कंपनी के जो रिटर्न्स थे उनके बारे में पब्लिश करना स्टार्ट कर दिया। 1938 में previous legislation was replaced by the insurance act. जो 1938 से पहले एक हमारा insurance एक्ट था उसको रिप्लेस्ड किया गया and 1938 for effective control over the activity of insurance, ताकि जो भी इंश्योरर थे उनके ऊपर इफेक्टिव कंट्रोल किया जा सके। इन 1956 नेशनलाइजेशन हुआ life insurance सेक्टर का, यानी जो भी आपके insurance सेक्टर थे life insurance उसका नेशनलाइजेशन किया गया और कंपनीज उसमें आ सकती थी। एल आई सी अमलगमेट हुई उसके बाद, जहाँ पे आपके एक सौ चौवन इंडियन एक और 16 नॉन इंडियन insurance आए और साथ ही साथ 75 प्रोविडेंट सोसाइटी को मिला करके इन सबको अमलगमेट करके एक कंपनी बनाई गई जिसका नाम रखा गया life insurance कंपनी। 1972 में with the enactment of the General Insurance Act, General Insurance sector was also nationalized with effect from 1 January 1973. अब 1973 में जो जनरल insurance था, यानी कि जो life insurance को छोड़ के बाकी insurance हुआ करते हैं, उनका भी नेशनलाइजेशन कर दिया गया। 107 insurer were merged into 4 company. देखिए जो 107 इंश्योरर्स अवेलेबल थी उस टाइम में जनरल insurance में, उन सबको मिला करके चार अलग कंपनियां बना दी गई, जो कि थी National Insurance Company, the New Indian Insurance Company, the Orientation, Oriental Insurance Company and last United Insurance Indian Insurance Company. उसके बाद क्या हुआ, in 1993 the Indian government set up a Malhotra committee which propose later that the private sector be allowed to enter the insurer sector. They started that foreign companies uh, should be allowed to enter through a joint venture with Indian partners. 1993 में मल्होत्रा कमेटी का गठन किया गया, जिन्होंने ये प्रस्ताव दिया कि आपको प्राइवेट सेक्टर को भी अलाउ करना चाहिए ताकि वो insurance कंपनी insurance सेक्टर में आ सके। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि आपको फॉरेन की जो इन्वेस्टर्स आना चाहते हैं उनके लिए भी ऑप्शन देना चाहिए कि वो जॉइंट वेंचर करे हमारी किसी इंडियन कंपनी के साथ, किसी इंडियन बिजनेस के साथ, और उनके साथ मिलकर के इन्वेस्टमेंट कर सकें। Following of the suggestion of the committee in 1999, the Indian Regulatory and Development Authority was set up, an autonomous body to regulate and supervise the insurance sector in India. ये 1999 में आ, क्या हुआ, इन्होंने जो ये आ, अपनी रिपोर्ट बनाई थी मल्होत्रा कमेटी ने, उसके रिपोर्ट के बिहाफ पे आईआरडीए का गठन किया गया, जो कि है Indian regulatory and development authority. जिस तरीके से बैंक के अंदर हो रही चीज़ों को देखने के लिए आरबीआई होती है, आरबीआई सब चीज़ें इंश्योर करती है कि जो भी कस्टमर है, जो भी पैसा डाल रहा है बैंक में, उसका इंटरेस्ट ना खोए, उसका इंटरेस्ट बना रहे। उसी तरह insurance के लिए insurance जो करवा रहा है insurance, उसका इंटरेस्ट ख़त्म ना हो जाए, उसके साथ कुछ धोखा ना हो जाए, इसलिए आईआरडीए का गठन किया गया, जो कि insurance कंपनी के काम धाम को देखता है कि कहीं वो गलत प्रैक्टिस तो नहीं कर रही या गलत काम ना कर दें। In 2000, insurance sector was open for private insurance along with foreign partner through joint venture. 2000 में ये ऑप्शन दे दिया गया, ये प्रोवाइड करवा दिया गया कि प्राइवेट जो आपके चीज़ें हैं, प्राइवेट कंपनी है, वो भी insurance सेक्टर में आ सकती है, साथ ही साथ फॉरेन पार्टनर्स भी आ सकते हैं। किसके द्वारा? जॉइंट वेंचर के द्वारा। तो यहाँ तक तो था हमारा हिस्ट्री ऑफ आपका insurance. लेकिन अब बात आती है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की, which is your life insurance. Life insurance and type of life insurance. Life insurance होता क्या है? अभी हमने insurance के बारे में बात की। insurance आपका होता है जहां आप अपना जो लॉस होता है उसे कम कर लेते हो, जो लॉस होता है उसको कम कर लेते हो और फिर क्या करते हो, अपने जो लॉस होता है वो किसी और को ट्रांसफ़र कर देते हो, क्योंकि आपने पहले उसके लिए प्रीमियम पे किया हुआ है। बट अब ये अगर आपने अपने लाइफ को लेकर के किया है, अपने लाइफ का insurance किया है, so that is called your life insurance. अब देखिए, life insurance an agreement, an agreement that promise payment of an amount to the insured person और his nominee on the happening of the event insured against. अब आपने कहा कि अगर आपका एक्सीडेंट हो जाता है, यानी insurance कंपनी के ने कहा कि अगर आपका एक्सीडेंट हो जाता है तो हम आपको पेमेंट करेंगे, या फिर अगर आप आ, मतलब एक्सीडेंट में मारे जाते हो या आप एक्सपायर हो जाते हो तो आपके जो नॉमिनी होंगे, यानी आपकी जो फैमिली होगी, उनको हम पेमेंट करेंगे एक लाख रुपए की, उसके लिए आप हमें प्रीमियम देते रहिए। तो ये क्या हुआ? ये हुआ Life insurance. अब ये agreement is binding for payment of the insured amount during. अब ये अग्रीमेंट जो होता है उसमें आपको पेमेंट कब करनी पड़ती है? On the date of maturity, जो भी मैच्योरिटी की डेट होगी, stated date at periodical event intervals, या फिर ill fated death if it occurs earlier, या फिर आपकी डेथ हो जाए अगर उससे पहले ही।
So for this insured has to make the payment of premium periodically for insurance company. Now type of life insurance policies, इससे रिलेटेड आपके पास क्वेश्चन किस तरीके से आ सकते हैं। देखिए अगर आप B.Com में हैं तो आपके पास क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है what is life insurance and कितने आपके टाइप्स हैं Life insurance के, या फिर आपको शॉर्ट नोट लिखने को आ सकता है कि आप saving plan and money back policies के बारे में कुछ शॉर्ट नोट लिखिए। प्लस आपका डिफ्रेंशिएट भी uh, करने के लिए इसमें आ सकता है, यानी दो पॉलिसीज़ को बता देंगे एंड उसमें आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो इसलिए आपको ये पूरी चीज़ें पता होनी चाहिए। साथ ही साथ अब आपको यहाँ क्या करना है, अब देखिए आपको यहाँ पे कैसे स्टार्ट करना है। इंडोर्समेंट प्लान, सबसे पहला प्लान है आपका इंडोर्समेंट प्लान। इंडोर्समेंट प्लान यानी जिसको आप सेविंग प्लान भी कहते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा की जाती है हमारे इंडिया में। Endorsement plan, endorsement policy is essential of life insurance policy which apart from covering the life of the insured help the policy holder save regularly over a specific period at time so that he she is able to get a lump sum amount on the policy maturing in case he she survive in the policy. अब देखिए आपने क्या किया, Life insurance करवाया कि अगर आप मर ज-, भगवान न करे अगर आपके साथ कुछ ऐसी दुर्घटना हो गई कि आप मर जाते हैं, तो वो पॉलिसी क्या करते हैं, वो आपका पेमेंट जो होता है आपके घर वालों को दे देते हैं। लेकिन अगर अच्छी बात ये हुई कि आप बच गए तो फिर क्या होगा, क्या वो पैसा सारा डूब जाएगा? आपके दिमाग में तो यही आएगा ना कि यार ठीक है मैं दे रहा हूँ, अगर मैं ज़िंदा रहा तो मेरे को तो वो पैसा वापस चाहिए, वरना मैं तो भाई इंडियन मेंटालिटी हमारी होती है कि हमको पैसा तो चाहिए ही चाहिए भाई वापस, अगर हम कहीं इन्वेस्ट कर रहे हैं तो। इस, इसी को ध्यान में रखते हुए एक प्लान आया, वो था आपका सेविंग प्लान, जिसमें क्या कहा गया कि आप अपना पेमेंट करते रहिए, वो आपका एज अ सेविंग हमारे पास पड़ा रहेगा। अगर आपकी मृत्यु होती है तो वो आपके जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं, नॉमिनीज हैं, उनको दे दिया जाएगा। लेकिन यदि आप बच जाते हो, जो कि obviously most of the cases में होता है कि आप बच जाते हो, तो फिर आपको वो पेमेंट आपको दी जाएगी और साथ ही साथ उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा बोनस अमाउंट भी आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो उसको कहते हैं सेविंग प्लान, यानी कि आपके सेविंग भी हो रहा है और आप टेंशन फ्री भी हो कि अगर कल को कुछ होता भी है so I don't have to worry, the company will give the amount to my family. आपके साथ ऐसा कुछ नहीं होता, आपकी मृत्यु नहीं होती, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आपको वो पेमेंट सारा वापस मिल जाएगा। Now the next one is money back policy. Money back policy, अब आप कहोगे यार सेविंग में भी तो यही था, मनी मिल रही थी, बट नहीं, मनी बैक पॉलिसी कुछ अलग है। मनी बैक पॉलिसी क्या है, देखिए, in a money back plan the insured person gets a percentage of sum insured at regular interval instead of getting the lump sum amount at the end of the term. It is an endorse, endowment plan with the benefit of liquidity. अब देखिए मतलब क्या है, इन सेविंग प्लान में हमको क्या हो रहा था, अगर हम नहीं मरे तो मैच्योरिटी पीरियड आते ही हमें सारा पैसा मिल जाएगा अपना। लेकिन मनी बैक पॉलिसी में क्या है, मनी बैक पॉलिसी में आपको सारा पैसा एक साथ नहीं दिया जाता। मैच्योरिटी कंप्लीट हो गई है, मैच्योरिटी पीरियड हो गया है ख़त्म, फिर भी आपके साथ क्या होगा, फिर भी वो आपको थोड़ा थोड़ा पैसा करके देंगे ताकि आपके पास लिक्विडिटी बनी रहे। ऐसा नहीं कि सारा पैसा उठा के आपको दे दिया। देखिए जैसे फ़ोटो में दिखाया गया है ना, ये चिल्लर दे रहा है एक एक करके या थोड़ा थोड़ा करके, उसी वे में है कि आपको थोड़ा थोड़ा करके पैसा दे दिया जाएगा और साथ ही साथ ताकि आपके पास लिक्विडिटी का ऑप्शन बना रहे। Next one is whole life policy. Whole life policy, अब आपने देखा होगा कई लोग कहते हैं कि कितने साल की प्रीमियम पॉलिसी करवानी है, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल या पच्चीस साल, ये होता है एक टाइम पीरियड। लेकिन अगर आपने ये सोच लिया कि यार अगर ये दस साल की पॉलिसी मैंने करवा ली और भगवान ना करे दस साल, दस साल और एक महीने बाद ही मैं टपक गया तो फिर तो मेरी फैमिली को कुछ नहीं मिलेगा, ये तो मतलब लॉस हो जाएगा। तो आप ये सोचते हो कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ तब तक मेरी पॉलिसी चलती रहे और मेरे मरने के बाद मेरे घर वालों को मिल जाए। तो वही होता है होल लाइफ पॉलिसी में। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप जब तक ज़िंदा रहोगे तब तक प्रीमियम भी भरते रहोगे, नहीं, आपको प्रीमियम एक लिमिट अमाउंट तक ही भरना पड़ता है। उसके बाद आपको कुछ पेमेंट नहीं करनी, वो पेमेंट आपकी सारी insurance कंपनी के पास रहती है और आपको कुछ पैसा वापस नहीं मिलेगा। जब आप इस दुनिया से चले जाओगे तब ही वो पैसा आपकी फैमिली को मिलेगा। That is your whole life policy. देखिए ये हमारे बुढ़े चाचा जी हैं, ये अपनी पोती के साथ खेल रहे हैं, मस्त है, कह रहे हैं यार मैंने तो पॉलिसी ले रखी है और मेरे को कोई टेंशन नहीं है। Whole life insurance lasts for a policyholder's lifetime as opposed to term life insurance, which is for a specific amount of years. Whole life insurance is paid out of a beneficial or beneficiaries upon the policyholder's death, provided that the premium payment were maintained. Next one is term insurance plan. ये वर्ड तो मतलब आप सबने सुना होगा, आप सबने ऐड देखी होगी जब जहाँ पे आपको दिखता है कि क्या आपने कभी सोचा है आपके जाने के बाद आपके घर वालों का को क्या होगा, उनके बच्चों की फ़ीस कौन भरेगा वगैरह वगैरह। ये आप ऐड रोज़ देखते होगे कहीं ना कहीं टीवी पे। तो वो जो कहते हैं टर्म insurance प्लान, वो है क्या टर्म insurance प्लान, ऐसा क्या है उसमें? तो कुछ भी नहीं है भाई साहब। टर्म insurance प्लान ये होता है कि आप पैसा देते रहिए, आप मरे तो ही आपकी फैमिली को मिलेगा, अदरवाइज़ उसका कुछ नहीं होगा, वो पैसा आपको वापस नहीं मिलेगा। So look, term life insurance और term insurance is life insurance that provide coverage at a fixed rate of payment of limited period of time, the relevant term. After that period expires, covers at the previous rate of premiums is no longer guaranteed. No longer guaranteed, ध्यान दीजिएगा, and the client must either forego conversion or potential obtain further coverage with different payment or condition. If the life insured dies during the term the death, the benefit will be paid to the beneficiary, यानी उनकी फैमिली को। Term insurance is typically the least expensive way to purchase a substantial death benefit on a coverage amount per premium dollar basis over a specific period of time. अब देखिए जो आपका टर्म insurance होता है उसकी प्रीमियम बहुत कम होती है, इसीलिए इसको जो आप कह सकते हो लीस्ट एक्सपेंसिव बोला गया है कि इसमें ज़्यादा आपका खर्चा नहीं होता, आपको पूरा एक बहुत बड़े अमाउंट का प्रोटेक्शन मिलता है कि आपके जाने के बाद इतना बड़ा अमाउंट आपकी फैमिली को दिया जाएगा। क्योंकि लोग इंडिया में क्या है, बहुत कम ऐसे लोग हैं जो ऐसी इन्वेस्टमेंट में प्लान करते हैं, वो हमेशा पॉजिटिविटी के साथ रहते हैं कि भाई मैं मरूंगा ही थोड़ी ना, ज़रूरी थोड़ी ना है, क्या पता ज़िंदा भी रह जाऊँ तो सेविंग प्लान ले लेता हूँ या फिर कोई ऐसा प्लान ले लेता हूँ जिसमें पैसा मुझे वापस मिलने की उम्मीद हो या मुझे मिले। तो इसीलिए लोग क्या करते हैं, टर्म insurance कम लेते हैं compare to saving and money back अगर देखा जाए। और इसीलिए इसको बहुत ज़्यादा लीस्ट एक्सपेंसिव भी बोला गया है। लीस्ट यानी कम से कम एक्सपेंसिव, क्योंकि इसके प्रीमियम बहुत कम होते हैं, क्योंकि आपको मिलने के चांसेस नहीं होते, अगर आप जाओगे तभी आपकी फैमिली को दिए जाएंगे। और इस केसेस में बहुत कम नंबर्स आपको दिखेंगे जहां एक्चुअली किसी होल्डर की डेथ होती हो। तो इसलिए देखें यहाँ पे लिखा भी गया है I don't need life insurance. यहाँ पे सामने से उसको थप्पड़ मार रहा है, कह रहा है it is not for you duffer, it is for your family, it is for those who leave behind. So here ये पूरा चीज़ समझ में दिखाई गई है। Last but not the least आपके दो प्लान्स यहाँ पे हैं। पहला unit linked investment policy and next one is pension policy. अब ये यू एल आई पी क्या है, यूनिट लिंक्ड इन्वेस्टमेंट पॉलिसी, जिसको शॉर्ट में यू एल आई पी भी बोला गया है और आज के टाइम पे काफ़ी फेमस चीज़ें निखर के आ रही है। A unit linked insurance plan is a product offered by insurance company that, unlike a pure insurance policy, gives investor both insurance and investment under a single integrated plan. अब आप चाहते हो कि यार मुझे insurance भी चाहिए, साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट भी करनी है म्यूचुअल फंड्स में या किसी शेयर्स में, तो उसके लिए ये प्लान आपके लिए लाया गया है। ये प्लान बहुत फेमस हुआ जिसमें आपको ये बोला गया कि आप एक अमाउंट दीजिए, उसका कुछ पोर्शन हम insurance में डाल देंगे, कुछ पोर्शन हम म्यूचुअल फंड्स में डाल देंगे, जिससे क्या होगा आपको इन्वेस्टमेंट का रिटर्न भी मिलता रहेगा, साथ ही साथ आपकी जो है insurance भी हो जाएगी। तो इसलिए ये प्लान आपका निकल, निकल के आया था यूनिट लिंक्ड इन्वेस्टमेंट पॉलिसी, ताकि इन्वेस्टमेंट को भी जोर दिया जा सके, ताकि लोग इन्वेस्टमेंट पे भी ज़्यादा ध्यान दें। Next one is pension policy. I think you all know about it. ठीक है, पहला तो यहाँ देख लीजिए यूनिट लिंक इन्वेस्टमेंट पॉलिसी, एक तरफ आपको रिटर्न मिल रहे हैं, एक तरफ आपको insurance मिल रहा है, तो इसलिए ये लिंक किया गया।
चलिए पेंशन पॉलिसी की तरफ। पेंशन प्लान और retirement plan are insurance plus investment plan that help an individual create a corpus for their own future over a period of time. On maturity, a third of the accumulated corpus can be withdrawn as a lump sum and the rest of the part is in the form of pension. इसमें क्या है कि आप एक insurance के साथ साथ अपना जो रिटायरमेंट प्लान है वो भी ले लेते हो, और जब मैच्योरिटी पीरियड आती है तो जितना पैसा आपके पास अवेलेबल होता है उस प्लान से, उसका वन बाय थर्ड आप निकाल सकते हो और बाकी का जो अमाउंट होता है वो आपको एक पेंशन की तरह धीरे धीरे करके कंपनी आपको पे करती रहती है। तो इसलिए देखिए ये हमारे प्यारे से क्यूट से बुढ़े से चाचा चाची यहाँ पे आपको दिख रहे हैं रिटायरमेंट सेविंग के साथ अपनी गुल्लक ले जाते हुए कि भाई हमें पैसा मिल रहा है। So this is your pension policy. Now come to Non-Life Insurance sector. We have discussed about the life insurance sector. Now we will discuss about Non-Life Insurance sector. पर उससे पहले अगर नहीं किया हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो कर लेना प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, और वीडियो समझ आ रही हो, पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं Non Life Insurance sector, जिसको जनरल insurance भी बोला गया है। अब देखिए ज़रूरी तो नहीं है मैं सिर्फ अपनी लाइफ का insurance करवाऊँ, हो सकता है मुझे अपनी जान से ज़्यादा मुझे अपनी गाड़ी भी आ रही होगी, हो सकता है मुझे अपनी जान से ज़्यादा मुझे अपना घर प्यारा होगा, तो इसीलिए मैं उन चीज़ों का भी insurance करवा सकती हूँ। तो ऐसी कोई भी चीज़ जो लाइफ से अलग है, लाइफ के अंडर नहीं आ रही है, तो उन सबको हम कहते हैं non life, non life products, और या फिर और उसका जो insurance होता है उसको कहते हैं Non Life Insurance या फिर general insurance. So it is basically an insurance policy to safeguard the individual against losses and damages other than life. कोई भी अदर देन लाइफ जो चीज़ है उसका जो लॉसेज या डैमेजेस है उससे सेफगार्ड करने के लिए आप करवाते हो general insurance. General insurance include insurance of property against fire, burglary, theft, health insurance, travel insurance. The insured period is usually 1 year and premium are usually paid one on a one time basis. अब इस केस में क्या होता है, इस केस में यूजुअली बोला गया है, यानी हर पॉलिसी का नहीं है। यूजुअली इस केस में होता है आपका कि आपको साल में एक बार ही प्रीमियम देनी पड़ती है और ये एक साल के लिए ही वैलिड होता है। आपका Life Insurance की तरह नहीं कि 10-20 साल तक चलता जा रहा है, बस एक साल तक के लिए काम ख़त्म। चलिए सबसे पहला जो आपका टाइप ऑफ जनरल insurance में आता है वो है मोटर व्हीकल insurance. आप देख, आ, आपने देखा होगा मूवीज़ में कि आपको कई लोगों को उनकी गाड़ी बड़ी प्यारी होती है, ठीक है। जैसे टोटल धमाल में वो एक अंकल थे ना, उनके वो अपनी गाड़ी बड़ी प्यारी थी। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, अपनी insurance करवा लेते हैं अपनी गाड़ी का कि अगर उनकी गाड़ी कल को भगवान ना करे अगर कहीं ठुक जाती है, उसको कोई लॉस हो जाता है, कोई चोरी करके ले जाता है, तो उनको उसका अमाउंट तो एटलीस्ट मिल जाए कि उनको उसका लॉस कम कर सके, उसका अमाउंट मिल जाए। या फिर अगर किसी थर्ड पार्टी को उन्होंने गलती से ठोक दिया तो उसके लिए भी आपको वो insurance हेल्प करता है। अब देखिए, motor insurance is just like an other insurance policy but unlike the insurance it is mandatory. एक बात ध्यान दीजिएगा, इंडिया में मोटर व्हीकल insurance मैंडेटरी है, यानी आपको करवाना ही करवाना पड़ेगा, चाहे गाड़ी प्यारी है या नहीं है, अपन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इट इज़ मैंडेटरी, तुम्हें परचेज करना पड़ेगा। And as the name suggest, it is an insurance that is relate to a type of motor vehicle, motorcycle, car, jeep, commercial vehicle etcetera. अब किस किस की हो सकती है ये? Car, jeep, motorcycle, motor bikes और कमर्शियल व्हीकल सबकी। Motor insurance has been a mandatory by the government for your safety and the safety of the others, and the yearly premium you pay is just a meagre sum when compared to the advantages it has the offer to you in case God forbid any mishap. देखिए क्या बोला गया है यहाँ पे, बोला गया है कि आपके देखा जाए तो आपका जो प्रीमियम होता है बहुत कम होता है, लेकिन इसका जो बेनिफिट है वो बहुत ज़्यादा है, इसीलिए गवर्नमेंट ने इसको मैंडेटरी कर रखा है। क्योंकि आप अगर जाओगे insurance करवाने तो मैक्स मिनिमम या मैक्सिमम आपका एक एवरेज निकालो तो 1500 से ज़्यादा का नहीं बनता है अगर ऑन एवरेज निकालो तो। उस केस में क्या होगा, उस केस में ये है कि कल को भगवान ना करे अगर आपके मोटर व्हीकल के साथ कुछ एक्सीडेंट होता है या फिर किसी और के साथ एक्सीडेंट होता है तो उस केस में वो आपको बेनिफिट देती है, आपको कंपनसेट करवाने में हेल्प करती है। यहाँ देख सकते हैं दो बाइक बेचारी ठुक गई और इसको लेके जा रहे हैं, बट कोई वरी नहीं है इसको क्योंकि इसने ले रखा है अपना motor vehicle insurance. Now come to the health insurance. Health insurance क्या होता है, जो आप अपनी हेल्थ के लिए लेते हो कि अगर कल को आपको कोई बीमारी होती है तो उसके लिए आपको हॉस्पिटल का खर्चा निकालना पड़े या फिर आपको कोई टेस्ट करवाने हैं उसका खर्चा निकालना पड़े, तो उस केस में आपको हेल्थ insurance काम आता है। Health insurance is a type of insurance coverage that pays the medical, surgical and sometimes dental expenses. कौन कौन से आपके हैं insurance cover that pay medical insurance, surgical का कुछ अमाउंट है और कभी कभी आपकी डेंटल एक्सपेंस भी ये पे करते हैं by the insured. Health insurance can reimburse the insured by expenses incurred for illness और इंजरी। यानी आपको बहुत ज़्यादा कुछ सीरियसनेस हो गई, आप हॉस्पिटल गए, आपने पेमेंट की, अब आप वो पेमेंट जो आपने की है वो अपने insurance से वापस ले सकते हो कि भाई हमने insurance करवाई हुई थी और हमने पेमेंट की है इतनी, तो मुझे तुम वापस दो। It is often include the employer benefit packages as the अच्छी।
ये चीज़ें आपका टैक्स के अकॉर्डिंग लिखा गया है कि अगर कंपनी आपका करवाती है हेल्थ insurance तो वो उसके क्या-क्या आपको फ़ायदे या नुकसान हो सकते हैं। देखिए हेल्थ insurance अगर आप खुद भी करवा रहे हो तो हम आपको बता दें कि टैक्स बेनिफिट आपको होता है अंडर एटी डी के, आपको टैक्स में छूट मिलती है। आपको उसमें चैप्टर सिक्स ए में जो आपको डिडक्शन मिलती है एटीज़ की डिडक्शन, उसमें एटी डी में आपको हेल्थ के लिए डिडक्शन मिलती है, हेल्थ insurance के लिए। नाउ सी, इसको बेचारे का पैर टूट गया, but he is happy, he is like okay मैंने ले रखा है हेल्थ insurance, मैं क्यों टेंशन लूँ, तो इसलिए ये खुश है। Next is your travel insurance. देखिए ट्रैवल insurance क्या होता है, अगर आप बाहर कहीं घूमने जा रहे हो, वहाँ आपके साथ कुछ भी हो सकता है, कुछ भी मतलब आपको कोई लूट के ले जाएगा, भगवान ना करे, ठीक है, या कुछ और हो गया, तो उस सिचुएशन में आप क्या करोगे? एक अलग जगह है, आप कुछ जानते नहीं हो वहाँ के बारे में, तो इसलिए ट्रैवल insurance बनाया गया ताकि जो व्यक्ति बाहर घूमने के लिए जाते हैं उनको सेफ गार्ड किया जा सके। Travel insurance is a type of insurance that cover the cost and losses associated with travelling. It is useful protecting for those travelling domestic और डोमेस्टिकल और अब्रोड। और किसके लिए सही है? जो डोमेस्टिकली ट्रैवल कर रहे हैं या अब्रोड में ट्रैवल कर रहे हैं। अब मान लीजिए आप किसी और देश में ट्रैवल करने गए, वहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हो गई, सिचुएशन हो गई जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा लॉस हो गया या किसी भी चीज़ का लॉस हो गया, तो वहाँ पे आपके जो खर्चे हुए या जो भी प्रॉब्लम्स हुई वो सारे आप insurance करवा सकते हो उन सब चीज़ों के लिए। तो देखिए ये पूरी फैमिली जा रही है अपना बोरिया बिस्तरा लेके घूमने, इन ट्रैवल करने, और ले रखा है इन्होंने ट्रैवल insurance. अब बात करते हैं होम insurance की। भैया होम insurance तो बहुत ज़रूरी है आज के टाइम में। Home owners insure, uh, insurance is a form of property insurance that covers losses and damages to an individual's resident along with furnishing, यानी along with furnishing यानी उसके अंदर जो सामान है, आपका जो एसेट है, उसके साथ पूरा आपने insurance लिया है। In the home, home owners insurance also provide liability to cover against accident in the home और ऑन the property. अब वो क्या हो सकता है, या तो आपके घर के अंदर ही कुछ हो गया, आग वाग लग गई या कुछ हुआ, या फिर बाहर से कोई ऐसा सिस्टम हुआ जिसकी वजह से आपके घर को नुकसान हो गया। तो देखिए ये बेचारा पेड़ गिर गया होम के ऊपर, तो इसलिए ये अब सैड हो रहा है, ठीक है। तो ये अगर इन्होंने insurance करवा रखा होता तो ये खुश होते कि चल कोई बात नहीं, insurance है, ठीक करा लेंगे। Now the last but not the least, आपके दो यहाँ पे हैं, marine insurance and commercial insurance. Marine insurance जैसा फ़ोटो में दिख रहा है आपको, बेचारे का सामान डूब गया, ये शिप से लेके आ रहा था। मैरीन insurance उन लोगों के लिए होता है जो कि कार्गो से अपना सामान लाते हैं। कार्गो यानी कि शिप से सामान लाते हैं। देखिए दो चीज़ होती है, एक होती है कार्गो, एक होता है शिपमेंट।
कार्गो होता है जब आप शिप से सामान ला रहे होते हो और शिपमेंट होता है जब आप कार से सामान ला रहे होते हो। तो दोनों का डिफरेंस देखिए, भले ही नाम आपको लगता है कि कार से ला रहे हैं तो कार्गो होना चाहिए, बट नहीं, उल्टा है यहाँ पे। कार से ला रहे हो तो शिपमेंट और शिप से ला रहे हो तो कार्गो। तो ये ध्यान रखना, ये आपके लिए कार्गो का सामान होता है जब आप ला रहे होते हो। तो उस केस में क्या होता है, अगर आपका सामान डूब गया, कुछ प्रॉब्लम हो गई, तो उस केस में आपका इन सारे सामान का insurance होता है, ये आपको करवाना पड़ता है। Marine insurance is another variant of the general term insurance and, and as the name suggests is provided to ship, boats and most important the cargo that is carried in them. A marine insurance is very important because through marine insurance ship owner and transporter can be sure of claiming damages, especially considering the mode of transp- transportation used on the four modes of transportation. अब देखिए, अ, नेक्स्ट जो आपका है वो है कमर्शियल insurance. मैरीन insurance आपका कम, अ, आपका ऑब्वियसली वही है जो आप शिप से अपना सामान लेके आ रहे हो, उसमें आप बड़े-बड़े कंटेनर्स ला रहे हो, सामान है उसमें, ठीक है, उसमें आपके प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। तो भगवान ना करे अगर कोई प्रॉब्लम आती है शिप में तो ऑब्वियसली दिन रात अगर कोई तूफान आ गया या कुछ हो गया तो आपकी पूरी शिप डूब सकती है और उसके साथ साथ आपका सामान भी डूब सकता है। तो उस सामान के लिए जब आप insurance करवा लेते हो उसको कहा जाता है marine insurance. Now commercial insurance. Commercial insurance और business insurance is a type of insurance that cover risk related to any business. कोई भी बिजनेस से रिलेटेड जो आपका रिस्क होता है उसको इंश्योर करने के लिए आपको कहा जाता है commercial insurance. There are various kinds of insurance policy available in the market to help different business get various business risk, ताकि आपका बिजनेस का रिस्क कम किया जा सके और वो ज़्यादा से ज़्यादा उसमें बेहतर काम कर सके। तो ये था आपका insurance से रिलेटेड पूरा टॉपिक। अगर आपको ये आपकी पीडीएफ अब, अ, चाहिए तो हमारे चैनल के अबाउट में आप जाके देख सकते हो, वहाँ पे हमने डिस्क्रि-, अ, जो अबाउट में एक लिंक दिया हुआ है Telegram चैनल का, उस Telegram चैनल पे हमने ये नोट्स अवेलेबल करवा दिए हैं। Thanks for watching, please subscribe our channel.